Hello everyone, मैं हूँ किरिन शापुरी और ये है आप लोगों के लिए वेलेंटाइन स्पेशल, February 2022 की लव टारो रीडिंग और देखे इस रीडिंग में में रपस खास हाट कन्फेशन के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके पार्टनर आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मनही मनव आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं और बिफोर आइस चार्ट दा रीडिंग विश्यू आप वेरी वेलेंटाइन स्टेश आइए I wish all the happiness, all the joy for your relationship और दूसरी बात अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें इसके साथ-साथ अगर आप डेली टारो रीडिंग में इंट्रेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और देखे, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं Sun, साइन, Moon, साइन, Ascendant या पिर नाम के हिसाब से भी राशिया होती हैं उसके according भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं और अगर आप मुझ से पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूंगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या पिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग को देखते आ रहे हैं सुनते आ रहे हैं आप उसी साइन को फॉलो करें तो चलिए जी शुरू करते हैं February 2022 की Love Tarot Reading तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि February 2022 में आपकी Love Life कैसी रहेगी और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये Valentine's Special है तो इस रीडिंग में हमारे पस तीन पाइल्स की जगा फॉर पाइल्स है और फॉर्स पाइल में हम देखेंगे कि आपकी क्या Energies रहेंगी February मन्त में सेकिंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके Partner की क्या Energies होंगी और फॉर्थ पाइल को जैसे कि आप सब लोग ही Read कर पा रहे होंगे Heart Confessions लिखा हुआ है और इस पाइल में हम देखेंगे कि secretly आपके Partner आपके लिए इस Relationship के लिए क्या महसूस करते हैं क्या उनकी Secret Intentions हैं और Capricorns इस वीडियो में हम देखेंगे कि February मन्त में आपकी क्या Energies रहेंगी तो देखें आपके लिए यहाँ पे सबसे भेला कार्ड है Chariot Reverse और Chariot का कार्ड कहीं Movement की बात करता है, Shift की बात करता है बहुत ही Confidence के साथ, बहुत ही Surety के साथ चीजों का Control अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ने की भी बात करता है और दिखें आप लोगों के लिए यह Card Reverse है तो कहीं इनी चीजों से Related चोटे मोटे Issues, चोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं यानि की आप बहुत Confidently चीजों का Control लेकर आगे बढ़ना चाहा रहे हैं Action Initiatives लेना चाहा रहे हैं और कहीं आप नहीं ले पा रहे हैं या नहीं ले रहे हैं और दिखें यहाँ पे सब के लिए Different Reasons हो सकते हैं लेकिन Chariot Reverse के नीचे Destiny Point का Card कहता है कि आप हो सकता है कि अपने आपको Crossroads पे पाएं जहाँ पे आपको नहीं समझ में आ रहा कि भई आप क्या path चूज करें आप किस direction में जाएं देखें इस Card में भी लिखा हुआ है Which path will you take? Follow your dreams or stay in the comfort zone तो फिर से मैं कहूँगी कि हो सकता है कि कोई decision, कोई choice लेनी है या फिर एक direction अपनी life के लिए या इस love life के लिए आप choose करना चाहा रहे है और देखें कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि February starting में आप कोई decision ले रहे है कुछ के लिए हो सकता है कि आप नहीं ले रहे है लेकिन देखें जो भी हो destiny point के साथ में fate का card है तो बहुत सारे लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि आप किस्मत पे बहुत कुछ छोड़ते हुए आगे बढ़ रहे हैं literally या आपको ऐसे लग सकता है या बढ़ रहे हैं और देखें बहुत जबरदस्ते confidence भी रहता हुआ दिख रहा है और कुछ Capricorns के लिए या काफी सारे Capricorns के लिए हो सकता है mid February या February मन्थ में किसी life के area में या फिर इस love life से ही related एक success एक victory आपको मिल रही है और देखें यहां पर थोड़ी सी आपकी arrogant वाली भी energies रह सकती है तोड़ा सा एक again मैं कहूंगी कि गुरूर किसी चीज के लिए आपको रह सकता है और इसी गुरूर से आप operate कर रहे हैं इसी energy के साथ आप चीजों को भी deal कर रहे हैं और देखें end February के लिए again seven of pentacles का card difficult decisions की बात करता है कहीं you know cross roads पे खड़े होने की बात करता है और यह card भी कहता है कि अब आगे क्या direction ले, क्या path choose करें इसके बारे में ही आप सोच रहे हैं और देखें कहीं seven of pentacles के नीचे love of money का card कहता है कि आप अपनी professional life, career, money, पैसा, tangible, materialistic चीजों को जादा एहमियत, जादा importance देना चाहा रहे हैं या दे रहे हैं और देखें overall ही कहीं end February के लिए या February मन्थ में भी एक practical, एक realistic approach आप चीजों को लेकर जादा रखते हुए दिख रहे हैं तो देखें nutshell में February मन्थ के लिए हमारे पास दो cards हैं जो कि कहते हैं कि आप crossroads पे अपने आपको पा सकते हैं जहां पे क्या direction future के लिए आप decide करें या पिर क्या path आप लें उसके बारे में सोच रहे हैं February starting में कहीं इसी वज़े से यादवाइस भी उतने action initiatives आप लेना चाह रहे हैं नहीं ले रहे हैं mid February में हो सकता है कि again आप action initiatives लें लेकिन end February में कहीं फिर से आप एक pause लेते हुए देख रहे हैं तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए February 2022 की energies and Capricorns इस वीडियो में हम देखेंगे कि February month में आपके partner की energies रहेंगी तो देखें आपके partner के लिए आप इस सबसे बहला card है strength reverse और ये card कहता है कि कुछ time से हो सकता है Capricorns की आपके partner काफी एक irritation, काफी एक frustration, काफी एक गुसा कुछ चीजों को लेकर महसूस कर रहे थे और देखें ये general leading है तो उस सब Capricorns के partner के लिए different चीज़ें हो सकती है जिसको लेके again एक frustration, एक anger वो महसूस कर रहे थे लेकिन अपने इस ही anger को वो बहुत ही positively deal कर रहे थे वो सब्र और patience को चीजों के लिए रखते हुए दिख रहे थे लेकिन कहीं February starting में उनका वो सब्र, उनकी वो patience खतम होते हुए दिख रही है और बहुत एक frustrated, बहुत एक irritated सी energies उनकी रह सकती है जहां पे बात-बात पे वो गुसा कर रहे हैं, बात-बात पे again मैं कहूंगी कि वो irritate हो रहे हैं और दिखे devil reverse का card भी कहीं pressure की बात करता है, stress की बात करता है जो कि mid February तक के लिए ही उनके लिए रहता हुआ दिख रहा है और दिखे devil कहीं obsessive energies की बात करता है, possessiveness की बात करता है कहीं लोगों को, चीजों को या फिर outcome को किसी level पर control करने की या फिर dominate करने की भी बात करता है और दिखे कुछ ऐसा ही आपके partner के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है वो आपके लिए इस relationship के लिए काफी possessive होते हुए दिख रहे हैं उनको literally ऐसा लग सकता है कि भरी हर हाल में उनको आप चाहिए ही चाहिए है और दिखे इसी वजए से या otherwise भी आपके लिए थोड़े से controlling थोड़े से dominating भी वो mid February में या फिर February मन्त में रहते हुए दिख रहे हैं और दिखे deeper level के लिए together forever का card कहता है कि वो again हमेशा के लिए आपको अपनी life में चाहते हैं और दिखे इस card में लिखा भी हुआ है this love will continue always and forever together or apart तो दिखे उनको ऐसा लगता है मन ही मन चाहें आप उनकी life में रहें या ना रहें या दिखे मैं ऐसे कह सकते हूँ कि चाहें आप उनके पास रहें चाहें आप उनसे दूर रहें लेकिन उनके मन में आपके लिए प्यार महबत कभी भी कम नहीं होगा और दिखे डेविल के नीचे letter का card कहता है कि शायद इन ही energies को आपको express करना चाह रहें हैं इन ही feelings को आपको express करना चाह रहें हैं और बहुत सारे chances हैं Capricorns की वो अच्छे से आपको express नहीं कर पा रहें हैं उनका express करने का तरीका थोड़ा सा गलत रह रह रहा है और देखे कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि उनके partner कहीं आपकी तरफ से किसी message का किसी response का wait कर रहे हैं और हो सकता है Capricorns की उस तरीके का response जैसा वो चाहा रहे हैं उनको आपकी तरफ से नहीं मिल रहा और इस वज़े से भी एक you know stress tension वो महसूस कर रहे हैं इस वज़े से ही एक pressure वो महसूस कर रहे हैं और देखे यहाँ पे कुछ Capricorns के partner के लिए हो सकता है कि उनकी personal life में ही कुछ issues कुछ मसले हैं जिनकी वज़े से वो किसी level पे परेशान हो रहे हैं और देखे जो भी mid February तक हो कहीं end February के लिए four of wands reverse का card कहता है कि आपके partner की energies में एक you know positivity आ सकती है एक shift आ सकता है कहीं you know again मैं कहूंगी कि उनका चीजों को देखने का नजरिया किसी level पे बदल सकता है लेकिन देखे four of wands का card भी कहीं शादी की बात करता है कहीं togetherness की बात करता है companionship की बात करता है और कहीं ऐसा ही वो चाहते हुए भी दिख रहे हैं उनको ऐसे लग सकता है कि आपके साथ वो कहीं vacation पे जाएं या फिर जादा से जादा वो आपके साथ time spend करें और नीचे देखे gift का card कहता है कि literally कुछ Capricorns के partner हो सकता है कि money से खरीदा हुआ gift Capricorns आपको दे रहे हैं नहीं तो otherwise देखे किसी तरीके से आपको अपनी feelings, अपनी emotions, अपना प्यार, महबत express कर रहे हैं देखे इस card में लिखा भी है expect a gesture or gift to reveal their true intentions तो फिर से देखे अपनी true intentions, अपनी true emotions को आपको बताने के लिए या तो आपको वो कोई gift दे रहे हैं या फिर कोई gesture उनकी तरफ से हो सकता है अपनी again feelings और emotions को आपको express करने के लिए तो ये था Capricorns आपके partner की energies and Capricorns इस वीडियो में हम देखेंगे कि finally February month में क्या हो रहा है तो देखें February month के लिए सबसे पहले cards आप लोगों के लिए है King of Cups, Rivers and Yes और देखें King of Cups का card taro में कहीं love, प्यार, महबत, emotions और feelings की बात करता है और आप लोगों के लिए ये card reverse है तो इन ही चीजों से related छोटे मोटे मसले, छोटे मोटे issues रहते हुए दिख रहे हैं और देखें ये general reading है तो सब के लिए थोड़ा थोड़ा differ कर सकता है कुछ Capricorns और उनके partner के लिए होसकता है कि आप दोनू या आप दोनू में से कोई एक बहुत जीज़ादा ही अपने feelings अपनी emotions को express कर रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक प्यार, महबत होने के बावजूत भी अपनी feelings, अपनी emotions को नहीं express कर रहे हैं और दिखिए दोनों ही सेनारियों में इस relationship में कहीं love, affection, care रहता हुआ दिख रहा है और deeper level के लिए yes का card कहता है कि again आप दोनों ही एक दूसरे को लेकर मन ही मन बहुत sure हैं, बहुत confident हैं और दिखिए mid February के लिए यहाँ पे 8 of Pentacles का card एक दो चीजें कहता है कुछ के लिए हो सकता है कि again आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत effort कर रहे हैं, बहुत महनत कर रहे हैं इस relationship के लिए, इस relationship को next level पर लेकर जाने के लिए और कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत जादा अपने professional front, अपने career पे focus कर रहे हैं, कहीं tangible, materialistic चीजें आप लोगों के लिए काफी एहम हैं, और दिखें deeper level के लिए ladies night का card कहता है, आप दोनों ही अपने अपने friend circle में जादा socialize कर रहे ह और दिखें जो भी mid February तक हो रहा है, कहीं end February के लिए reunion का card million की बात करता है, फिर से चीजों के better होने की बात करता है, फिर से कहीं एक साथ भी होने की बात करता है, और दिखें इस card में लिखा भी हुआ है, second chances getting back together is now possible, keep an open heart, और दिखें यहाँ पर भी थोड़ा-थोडा सब के general reading है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि mentally, emotionally आप दोनों ही connected थे, लेकिन physical level पे एक distance था, किसी भी reason की वज़े से, again physically आप नहीं मिल रहे थे, या physical distance था, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि physically आप लोग साथ में रह रहे थे, लेकिन mental, emotional एक disconnect था, तो दिखें जो भी था, कहीं end February के लिए reunion का card, एक million की बात करता है, फिर से एक साथ होने की बात करता है, और दिखें reunion के उपर कहीं emperor का card, एक stability, एक security की बात करता है, तो दिखें कुछ ऐसा ही February end में या February मन्त में इस relationship में भी रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे again मैं कहूंगी कि एक stability आ रही है, ए discipline तरीके से, बहुत ही systematic तरीके से आप लोग चीजों को deal भी करते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक healthy boundaries create करते हुए दिख रहे हैं, कहीं किसी level पे, again मैं कहूंगी कि एक rules इस relationship के लिए बनाते हुए दिख रहे हैं, या फिर से मैं कहूंगी कि एक discipline तरीके से चीजों को deal करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए February 2022 की energies, and Capricorns इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपके partner की secret क्या intentions हैं आपके लिए, तो देखें आपे सबसे पहले cards में जो दिख रहे हैं, we can try again, endings make necessary beginnings, और देखें February मन्त में हमने reunion का भी card देखा था, और इस card मे कहीं second chances भी लिखा हुआ है, तो देखें इन तीनों ही cards को combine करें, तो आपके partner जो भी पीछे मसले थे, जो भी issues थे, जिनकी वज़े से आप दोनों के बीच में किसी भी level पे किसी भी तरीके का distance आ रहा था या आ रहा है, उसको खतम करके, उसको end करके, एक नई beginning इस relationship के लिए एक नई beginning आपके साथ चाहते हैं, और उनको लगता है कि एक बरी और try करना चाहिए, एक बरी और you know हमें इस relationship को chance देना चाहिए, या मैं कह सकती हूँ कि वो इस relationship को एक chance देना चाहते हैं, और दिखी इसी से ही related या फिर otherwise भी कुछ भी blockages उनके मन में हैं, जो भी walls आप दोनो के बीच में हैं, उनको ही remove करने के लिए कहीं आपकी help भी चाहते हुए दिख रहे हैं, देखिए इस card में बहुत ही clearly लिखा हुआ है, help me bring my walls down slowly, तो फिर से देखिए जो भी walls उनके मन में create हुई हुई हैं, या जो भी blockages हैं, उनको वो remove करना चाहते हैं, आपकी help चाहते हैं, आपके साथ एक reunion चाहते हैं, आपकी life में दुबारा आना चाहते हैं, तो ये था Capricorns आपके partner की secret intentions and अगर ये reading आपके साथ resonate करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस channel को like, share और subscribe ज़रूर करें